प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि UPSSSC की एक बड़ी खबर निकल करके आ रही है, जो आप अलग-अलग माध्यम से सुने भी होंगे, जाने भी होंगे। तो इसको एक एक करके हम लोग देखते हैं और यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं कि क्या-क्या यहाँ पे दिया गया है। अगर बात करें यहाँ पे नई तथा पुरानी भर्तियों को लेकर के मंथन चल रहा है। कई भर्तियाँ ऐसी हैं जो लंबित पड़ी हुई हैं, लगभग छत्तीस हज़ार से ज़्यादा पोस्ट ऐसे हैं और जिसमें नियर अबाउट आपके 10 लाख से 12 लाख बच्चे फंसे हुए हैं। तो सबको लेकर के मंथन UPSSSC ने स्टार्ट कर दिया है। क्या है उसकी विशेष जानकारी, उसे हम आपको एक एक करके बताने वाले हैं। तो यहाँ पर चलिए नीचे देखते हैं ध्यान से। UPSSSC नई पुरानी व लंबित भर्तियों पर मंथन 26 को, 26 तारीख को इसका मंथन होने वाला है। उसके बाद एक कैलेंडर जारी होगा, जिस कैलेंडर में बताया जाएगा कौन सी भर्ती कब कराई जाएगी, तो जिसके बारे में सब कुछ डिटेल आपका आएगा, तो वो भी हम आपको सबसे पहले बताएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। यहाँ पर अगर देखें तो शासन से दो स्तरीय भर्ती प्रणाली की मंजूरी के बाद उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UPSSSC की 26 नवंबर को होने वाली बैठक में न्यायालयों से लंबित मामलों के साथ नई भर्ती कार्यवाही को आगे बढ़ाने पर विचार की संभावना है। आयोग ने नई भर्ती कार्रवाई द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली के इंतजार में पहले एक वर्ष में फंसी थी। अब मंजूरी के बाद नई प्रणाली के अंतर्गत भर्ती कैलेंडर फाइनल किया जाना है। इसके अलावा सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा प्रतियोगिता परीक्षा भर्ती 2019 की प्री परीक्षा का आयोजन पिछले साल 30 सितंबर व 1 अक्टूबर को हुआ था। 9 महीने बाद इस वर्ष जून में प्री परीक्षा का रिजल्ट आ गया है। इसके बारे में एक एक करके सारी जानकारियां 26 को मंथन होने के बाद हर एक वैकेंसी के बारे में, जैसे कि जूनियर असिस्टेंट है, फॉरेस्ट गार्ड है, या उसके बाद आपका बोरिंग टेक्नीशियन का है, तो बहुत सारे ऐसे अलग-अलग पोस्ट हैं। सारे पोस्ट के लिए एक एक चीज़ें करके सारी जानकारी जैसे ही 26 तारीख के शाम को अपडेट होती है, पाँच बज पाँच बजे या 27 को फिर मीटिंग है, 26 27 को, 27 को अपडेट होता है, तो जैसे ही अपडेट आएगी हम आपको सबसे पहले बताएंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों को शेयर कर दें। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।